हेलो फ्रेंड्स, ठंड में आलू पालक खाने का मज़ा ही कुछ और है। सबका इसको बनाने का अपना तरीका होता है। ये सब्ज़ी बहुत ही सिंपल है, टेस्टी भी और पौष्टिक भी। चलिए बनाते हैं। यहाँ पर मैंने दो बंडल पालक लिए हैं, जिसको अच्छे से वॉश कर लिया है और इसका जो डंठल है उसको निकाल दिया है और इसको छोटे पार्ट में काट लिया है। मेन पालक को काटने का काम है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने पैन ले लिया है, उसमें टू टीस्पून मस्टर्ड ऑयल ले लिया है। ऑयल गर्म होने पर वन टीस्पून जीरा ऐड करना है। जीरे को हल्का सा पकाना है। हल्का सा जीरे को भून लेंगे हम। जब जीरा चटकने लगे तब इसमें हम कटे हुए लहसुन ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने पाँच से दस लहसुन की कलियों को चॉप कर लिया है और इसको पैन में डाल दिया है लहसुन को। इसको हम भूनेंगे। जब तक लहसुन हल्का सा गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता तब तक इसको भूनना है। उसके बाद हम इसमें वन मीडियम कटी हुई प्याज ऐड कर देंगे पैन में। प्याज डालने के बाद इसको हमें भूनना है जब तक इसका कच्चापन ना चला जाए। प्याज हल्की सी सॉफ्ट हो जाए और रेडनेस हल्का सा आ जाए तब तक भूनना है। अब मैं यहाँ पर प्याज के साथ में चॉप की हुई ग्रीन चिली डाल देती हूँ। प्याज को हमें हल्का सा भुनना है, ज़्यादा नहीं पकाना है हमें प्याज को, क्योंकि आलू डालने पर आलू के साथ भी हमें प्याज को भूनना है। यहाँ पर मैंने दो कटे हुए आलू पैन में डाल दिए हैं। आलू का साइज़ मीडियम है, इसको मैंने पील कर लिया, उसके बाद में अच्छे से वॉश कर लिया। इस टाइम नए आलू आ रहे हैं जिसमें ज़्यादा मिट्टी लगी होती है, तो आलू को हमें अच्छे से वॉश करना है। प्याज के साथ में हमें आलू को भून लेना है। इस टाइम पे हमें आलू को ढककर पकाना है। फ्लेम को मैंने कर दिया है लो। अब पैन को ढककर आलू को पकाना है। तीन से पाँच मिनट तक हमें आलू को पकाना है। बीच में चेक करते रहिए क्योंकि हमें कम्प्लीटली आलू को नहीं पकाना है। आलू को हमें फिर से ढक के पकाना है। उसके साथ में मैं डाल दे रही हूँ इसमें वन मीडियम साइज़ का चॉप किया हुआ टमाटर। टमाटर के साथ में नमक ऐड कर दे रही हूँ स्वाद अनुसार, ताकि टमाटर सॉफ्ट हो जाए जल्दी और टमाटर के मॉइस्चर में आलू भी सॉफ्ट हो जाए। सभी चीज़ों को मिक्स कर दें और कुछ देर के लिए इसको ढक के पका लें।
तीन से चार मिनट मैंने और आलू को पका लिया है। आलू को हमें अस्सी परसेंट कुक करना है, पूरा कुक नहीं करना है। यहाँ पर हमारे आलू अस्सी परसेंट कुक हो गए हैं। टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं, आप देख सकते हैं, और साथ साथ में आलू भी सॉफ्ट हो गए हैं। इस टाइम पर हम इसमें डालेंगे पाउडर मसाले। यहाँ पर मैंने डाल दिया है half teaspoon red chilli powder, जो कि ज़्यादा तीखा नहीं है कलर के लिए, और वन टीस्पून धनिया पाउडर, half teaspoon turmeric powder.
साथ साथ इसमें मैं डाल रही हूँ चिली फ्लेक्स। ये अच्छा सा किक देती है इस रेसिपी को और चिली फ्लेक्स एडिशन थोड़ा सा चटपटा बनाती है इसको। चिली फ्लेक्स ऐड करने से आलूओं के ऊपर तीखा सा फ्लेवर देती है पालक की सब्ज़ी में। अगर आप इसमें चिली फ्लेक्स नहीं डाल रहे हैं तो आप इसमें कश्मीरी लाल मिर्च एक चम्मच डाल सकते हैं बढ़ाकर। अब इसमें मैं कटा हुआ पालक जो हमने बारीकी से काट लिया था डाल देती हूँ।
पालक की क्वांटिटी इतनी सारी जो आपको दिखाई दे रही है वो आधी रह जाएगी। पालक में बहुत सारा पानी होता है, उसके मॉइस्चर से आलू कम्प्लीटली पक जाएँगे, जो हमारे आलू में कसर बाकी थी। यहाँ पर मैंने पालक को ढक दिया है एक से दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर, और पालक रिड्यूस हो गई है। अब इसको मिक्स कर देते हैं अच्छे से, ताकि जो मसाला है वो मिक्स हो जाए अच्छे से। इसके बाद एक दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर ढककर पकाएंगे, ताकि पालक हमारी पूरे अच्छे तरीके से पक जाए। एक दो मिनट बाद ढक्कन हटाकर इसको अच्छी तरह से भून लें, ताकि ऑयल इसमें से सेपरेट होने लगे। ढक्कन को ढकना नहीं है, ऐसे ही कुक करना है जब तक ऑयल सेपरेट ना होने लगे। देखिए ऑयल सेपरेट होने लगा है। अब चलते हैं सर्व करने के प्रोसेस में। यहाँ पर मैंने एक प्लेट में सर्व कर लिया है पालक की सब्ज़ी को। आप देख सकते हैं किस तरह से बन के आई है ये डिलीशियस पालक की सब्ज़ी। तो ये बनकर तैयार है हमारी सुपर टेस्टी आलू पालक की सब्ज़ी, बहुत ही सिंपल तरीके से, क्योंकि इन सब्जियों में बहुत ही न्यूट्रिशन होता है तो सभी को पसंद आती है, बच्चे बड़े सभी को। हमें कुछ बातों का खास ध्यान रखना होता है जिससे सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें।